Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में जिसका नाम है Megha's Blossoming Garden. आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। और आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं ये ज़रूर कमेंट करके बताइए और कौन-कौन से टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए ये भी कमेंट में ज़रूर लिखिए। और मैं आपके सबके कमेंट ज़रूर पढ़ती हूँ और कोशिश करती हूँ उनका जवाब देने की। और कुछ कमेंट ऐसे भी होते हैं जिन पर मुझे लगता है कि वीडियो बनाना चाहिए जो सबके लिए काम का हो, तो मैं उस पर भी वीडियो बना देती हूँ। तो ये न समझे कि मैं कमेंट का जवाब नहीं दे रही हूँ। वीडियो बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, तो वीडियोस ज़रूर चेक कर लिया करें। पिछले दो वीडियोस मैंने आपके कमेंट पर ही बनाए हैं और आज का वीडियो Rana ji के कमेंट पर बना है।
Smita.
वे लिखती हैं, गार्डन में काली चींटियों से कैसे छुटकारा पाया जाए। तो मैंने सोचा इस पर भी वीडियो बना दिया जाना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो सबको ही पेश आती है। गार्डन से चींटियों का निकलना आम बात है। आमतौर पर बगीचे में और उसके आसपास पाई जाने वाली छोटी काली चींटियां हानिकारक नहीं होती है क्योंकि वे गार्डन में महत्वपूर्ण कार्य करती हैं। चींटियां मिट्टी में हवा भरती है और ऑर्गेनिक मैटर को ब्रेक डाउन करती है और अन्य कीड़ों की आबादी को नियंत्रित भी करती है। इसलिए हमें उन्हें नष्ट नहीं करना चाहिए, बस उन्हें कंट्रोल करना चाहिए ताकि उन्हें अपने घर और गार्डन से बाहर रखा जा सके। चींटियों का के साथ स्पेशल रिलेशनशिप होता है जो आपके पौधों के लिए हानिकारक है।
Mealybugs, mealybugs,
हनी ड्यू का स्राव करते हैं जिसमें शुगर होती है और चींटियां इन्हीं पर पलती है। बदले में चींटियां को बगीचे में अन्य शिकारियों से भी बचाती है।
mealybugs,
इसलिए अपने पौधे में किसी भी तरह के चेंज को नज़रअंदाज ना करें और की तलाश करें।
mealybugs,
वैसे तो इन चींटियों को कंट्रोल करने के लिए मार्केट में काफ़ी सारे केमिकल्स हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसे केमिकल्स पौधों के लिए पौधों के लिए भी हानिकारक हो सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि इन चींटियों को ऑर्गेनिकली हम दूर कैसे भगा सकते हैं अपने गार्डन से। चींटियां अगर गार्डन में या पौधे में लग जाती है तो इन्हें दूर करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो आज के वीडियो में हम ऐसे ही कुछ होम रेमेडीज देखेंगे जिनसे आप चींटियों को हटाकर अपने प्लांट्स और गार्डन को सुरक्षित रख सकते हैं। सबसे पहला है वाइट विनेगर। वाइट विनेगर जिसे हम सिरका भी कहते हैं, चींटियों को भगाने में काफ़ी असरदार होता है। चींटियों को भगाने के लिए इक्वल मात्रा में वाइट विनेगर और पानी ले लें और जहां पर चींटियां आ रही है उस जगह पर इसका छिड़काव करें या स्प्रे करें। उस गंध की वजह से चींटियां दूर भाग जाती है। सिरका या विनेगर में एक अलग टाइप की स्मेल होती है उस स्मेल की वजह से चींटियाँ दूर भाग जाती है, चाहे फिर चींटियाँ पौधे पर हो या फिर पौधे की मिट्टी में। दूसरा तरीका है चींटियों को भगाने का कि आप कपूर की टिकिया भी आप गार्डन में रख सकते हैं। छोटी-छोटी जो टिकिया होती है वो इस तरह से आप पौधे के आसपास या मिट्टी के ऊपर इस तरह से रख दे तो चींटियां नहीं आएंगी। इसकी भी काफी अच्छी गंध होती है, लेकिन वो चींटियों को पसंद नहीं आती है। मसालों में दालचीनी सभी के किचन में होता है। दालचीनी ले ले और मिक्सर में पाउडर बना ले। इसी पाउडर को पौधे के आसपास या पौधे पर हम स्प्रे करें तो चींटियां इसकी सुगंध को बर्दाश्त नहीं कर पाती है और तुरंत ही भाग जाती है। दालचीनी के पाउडर का एक्सपेरिमेंट मुझे काफी असरदार लगा। जैसे ही इसे डालते हैं वैसे ही तुरंत चींटियां तितर-बितर हो जाती है। चौथा है काली चींटियों को भगाने का एक और तरीका है, वो ये है कि आप गमले में या पौधों के ऊपर टैल्कम पाउडर का छिड़काव भी कर सकते हैं। टैल्कम पाउडर की सुगंध को ये चींटियां बर्दाश्त नहीं कर सकती और वहां से तुरंत भाग जाती है। चींटियों को भगाने के लिए एक और काम हो सकता है। चींटियों को भगाने के लिए डिशवॉश सोप एक और आसान तरीका है। लिक्विड सोप तो हम और आपके यहाँ पर होता ही होता है। स्प्रे करने से चींटियां दूर भागती है। इसके लिए आप आधा लीटर पानी ले ले और उसमें एक चम्मच लिक्विड सोप का मिला ले और एक चम्मच बेकिंग सोडा मिला ले। इसे अच्छी तरह से मिला ले और स्प्रेयर से इस सॉल्यूशन को वहां वहां स्प्रे करें जहां जहां पर आपको चींटियां नजर आती है या आपको चींटियां आती हुई दिखाई देती है। जहां पर आपको चींटियां आती हुई दिखाई देती है पौधों के ऊपर भी अच्छे से स्प्रे करें। छठा तरीका चींटियों को भगाने का ये है कि आप हल्दी और लाल मिर्च पाउडर का छिड़काव करें। लाल मिर्च पाउडर की तेज और तीखी गंध से चींटियों को एक दूसरे से संवाद करने में बाधा आती है और वो अपना घर ढूंढ नहीं पाते हैं और इधर-उधर भटक जाते हैं। लाल मिर्च पाउडर और हल्दी को इक्वल मात्रा में मिला ले और चींटियों वाली जगह पर छिड़काव करें, इससे भी चींटियां भाग जाएंगी। सातवां तरीका चींटियों को भगाने का ये है कि आप खीरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खीरे के छिलकों का इस्तेमाल कर गार्डन की चींटियों को दूर भगाने के लिए किया जा सकता है। चींटियां खीरे की गंध को पसंद नहीं करती है। चींटियों को भगाने के लिए खीरे के छिलके गार्डन में पॉट में रख सकते हैं और इसे हर दिन बदलते रहें और ये तब तक करते रहें जब तक चींटियां भाग न जाएं। आठवां तरीका चींटियों को भगाने का ये है कि आप नींबू का रस स्प्रे कर सकते हैं। नींबू की साइट्रस सुगंध से चींटियों को रोकने का काम करती है, जबकि इसकी एसिडिक प्रकृति चींटियों को नष्ट कर देती है। इसके लिए आप कॉटन बॉल्स को नींबू के रस में डुबोएं और पौधों के आसपास रखें। इससे बहुत ही जल्दी चींटियां गमले और गार्डन से दूर भागने लगती हैं। तो I hope के वीडियो में बताए गए नुस्खे आपके काम आएंगे चींटियों को भगाने के लिए।
आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अपने गार्डन के पौधों को चींटियों से बचाने के साथ साथ पौधों की खूबसूरती भी बनाए रखें। तो आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें। नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। तो मैं मिलती हूँ एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय।